betnesol tablet के साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, इस बारे में हम इस वीडियो में आपको अच्छी तरह से समझाने वाले हैं। वैसे आपको यह तो पता ही होगा कि बेटनेसोल जो दवा है या टेबलेट है, उसके कई तरह के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, या यह कह सकते हैं कि दुष्प्रभाव हो सकते हैं। यह आखिर क्यों होता है, इसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे कि दवा का उपयोग करते समय आप सही तरह से इसका उपयोग नहीं कर रहे हैं तो आपके साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। वहीं पर दवा का अधिक उपयोग करने के कारण से भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा यह भी होता है कि जब आप दवा का उपयोग करते हैं तो इस दवा के अंदर जो एसिड होता है या जो केमिकल होता है वह आपके शरीर की क्रियाओं के साथ सही तरह से जुड़ नहीं पाता, तो ऐसे में साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। वैसे यह एक अलग बात है कि साइड इफेक्ट क्यों होते हैं। वैसे आपको बता दें कि बेटनेसोल जो दवा होती है उसके साइड इफेक्ट कुछ इस तरह से हैं। मगर साइड इफेक्ट के बारे में जानने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें। हाँ, सब्सक्राइब करने की आपकी अलग इच्छा है, अगर आप इच्छा रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, मगर वीडियो को लाइक जरूर करना है। दोस्तों, बेटनेसोल दवा का साइड इफेक्ट कुछ इस तरह से होंगे। नंबर वन, पेट खराब होना। अगर आप बेटनेसोल दवा का उपयोग करें या टेबलेट का उपयोग कर रहे हैं तो यह आपके अंदर देखने को मिल सकता है कि आपका पेट खराब होने की समस्या में हो, यानी पेट में गैस बनना या पेट का सही तरह से न रहना यह दवा के साइड इफेक्ट होने का एक संकेत होता है। नंबर टू, हड्डियों की डेंसिटी के अंदर समस्या होना। अगर आपकी जो हड्डियां हैं उनकी डेंसिटी के अंदर किसी प्रकार की आपको समस्या देखने को मिल रही है तो यह समझ लेना चाहिए कि betnesol tablet का उपयोग करने के कारण से होने वाला एक साइड इफेक्ट होता है। नंबर थ्री, व्यवहार संबंधी गड़बड़ी। अगर आपके व्यवहार में जरा सा भी बदलाव देखने को मिल रहा है तो आपको समझना चाहिए कि यह betnesol tablet का उपयोग करने के कारण से होने वाला एक प्रकार का साइड इफेक्ट होता है। नंबर फोर, एलर्जी। कई बार क्या होता है कि हम किसी प्रकार की दवा लेते हैं और उस दवा के कारण से हमें एलर्जी की समस्या होने लग जाती है और ऐसे ही हमारी betnesol tablet होती है। अगर आप betnesol tablet का उपयोग कर रहे हैं तो एलर्जी की समस्या देखने को मिल सकती है। नंबर फाइव, जी मचलाना। दोस्तों, जी मचलाना को कभी-कभी उल्टी होना भी कहा जाता है। जैसे जी मचलाने के समय उल्टी हो रही है तो यह एक betnesol tablet के कारण से होने वाला एक साइड इफेक्ट होता है। अगर आप इस दवा का उपयोग कर रहे हैं तो आपको यह समझ लेना चाहिए कि अगर आपके अंदर किसी प्रकार से उल्टी हो रही है या जी मचला रहा है तो यह इसी दवा का एक साइड इफेक्ट है। नंबर सिक्स, खट्टे डकार होना। कई बार क्या होता है कि हम दवा का उपयोग कर रहे हैं जिसके कारण से पेट के अंदर कुछ ऐसी गैसेज बनने लग जाती है जो बाहर आने के लिए डकार के रूप में आती है, तो ऐसे में खट्टी डकार आती है। अगर आपको खट्टी डकार आ रही है तो ये betnesol tablet का एक साइड इफेक्ट माना जाता है। नंबर सेवन, अनियमित अवधि भार बढ़ना, यानी आपका भार बढ़ रहा है, आपका वजन बढ़ रहा है, तो यह भी एक betnesol tablet का साइड इफेक्ट माना जा सकता है। तो इस तरह से दोस्तों betnesol tablet का उपयोग करते समय आपको कुल सात प्रकार के साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। हाँ, यह जरूरी नहीं है कि इस दवा का उपयोग आप कर रहे हैं तो आपके अंदर यह साइड इफेक्ट जरूर ही देखने को मिले, क्योंकि यह हो सकता है कि आपको इन दवा के कारण से किसी प्रकार का साइड इफेक्ट देखने को ना मिले। मगर जब आपको दवा का साइड इफेक्ट देखने को मिल रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में बात करनी चाहिए, ताकि इस दवा का सही तरह से उपयोग किया जा सके और साइड इफेक्ट के असर को कम किया जा सके। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।